जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे क्लास नाइन का तेरह पॉइंट पाँच का क्वेश्चन नंबर सेवन। इसमें हमें पूछा गया है कि एक गोदाम में लकड़ी के कितने डिब्बे हम रख सकते हैं। तो गोदाम के लिए जो मेजरमेंट है, एल बराबर चालीस, बी बराबर पच्चीस और एच बराबर पंद्रह। तो हम गोदाम का पहले घनफल निकालेंगे, एल गुणा बी गुणा एच। तो एल है चालीस, बी है पच्चीस और एच है पंद्रह। इन सबको गुणा करने पर हमें मिलेगा पंद्रह हज़ार, ठीक है। अब जो डिब्बा है उसके लिए मेजरमेंट दी गई है, एल है एक पॉइंट पाँच, बी है एक पॉइंट पच्चीस और एच है ज़ीरो पॉइंट पाँच, एल बी एच, ओके। इन सबको हम गुणा करेंगे तो हमें मिलेगा ज़ीरो पॉइंट तिरानवे पिचहत्तर, ठीक है। अब हमें निकालनी है कि हम कितने डिब्बे उस गोदाम में रख सकते हैं। तो ऊपर हम रख देंगे गोदाम का घनफल और नीचे रख देंगे हम जो डिब्बे का घनफल आया है वो। इसे जब हम सॉल्व करेंगे, यहाँ से पॉइंट हटा देंगे तो ऊपर आ जाएंगे चार ज़ीरो और उनको भाग करने पर फिर हमें मिलेगा सोलह हज़ार, यानी कि उस गोदाम में हम सोलह हज़ार डिब्बे रख सकते हैं। Thank you very much. मिलते हैं अगले वीडियो में अगले क्वेश्चन के साथ। जय हिंद, जय भारत।